हेलो दोस्तों, welcome to C for career, your ultimate stock market motivation. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Nifty और Bank Nifty की। मंडे क्या हो सकता है, उससे पहले जान लेते हैं कि फ्राइडे क्या हुआ। दोस्तों फ्राइडे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट, एक न्यूज़ आई थी जिसके बेसिस पर हमारा मार्केट ऊपर की तरफ भागा, लेकिन वो बाइंग सस्टेन नहीं कर पाई क्योंकि ये न्यूज़ बेस्ड बाइंग थी और उसके बाद मार्केट फिर नीचे आ गया। तो मार्केट जैसे लोअर लो लगाता चला आ रहा था, तो एक जो उम्मीद थी लोअर हाई लगाएगा, वो उम्मीद थोड़े देर बाद आफ्टरनून में धराशायी हो गई। मार्केट ने फिर एक नया लो लगा दिया। ठीक है, अगर आप मेरे लाइव सेशन में जुड़ रहे हैं तो आपको पता चल गया होगा कि हम लाइव किस तरीके से प्राइस एक्शन पर काम करते हैं। ठीक है, तो अगर आप पहली बार मुझसे जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस जरूर कर देना और डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की लिंक दी हुई है, फॉलो कर लेना डेली रील्स के लिए। ठीक है गाइस, और very soon we are going to start the membership, तो उसके बारे में अलग से वीडियो बना दूंगा, तो क्या क्या आपको बेनिफिट होगा मेंबरशिप से इस चैनल की, आपको सब पता चल जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों Nifty का चार्ट खुला हुआ है डेली का। उससे पहले फ्राइडे जो न्यूज़ आई थी वो एक बार देख लेते हैं क्या न्यूज़ थी और उससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। देखिए दोस्तों ये एक न्यूज़ है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिगर था Friday. India to be part of JP Morgan global bond index could get 25 billion dollar inflows, मतलब पैसे की बाढ़ आ सकती है इंडिया में। अब क्या होगा, जो भारत सरकार के जो बॉन्ड्स थे अब फॉरेन इन्वेस्टर्स भी खरीद सकते हैं और उसके चक्कर में क्या होगा कि पैसे की बरसात होगी इंडिया में। तो अप्रोक्सीमेट जो अमाउंट निकाला है वो भी 25 बिलियन डॉलर का इनफ्लो आ सकता है भारत में आगे आने वाले समय में। तो बहुत बड़ी न्यूज़ थी, बैंकिंग सेक्टर के लिए बहुत बड़ा ट्रिगर था, इसलिए Nifty तो उतना नहीं भागा, लेकिन Bank Nifty ने 300 पॉइंट की रैली दिखा दी थी हमें। लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि हम बुलिश हो गए, ठीक है, वो थी एक शॉर्ट टर्म रैली। अगर हम शॉर्टर टाइम फ्रेम पर जाएंगे तो ये रैली हम देख सकते हैं। ठीक है, if you watch this rally, see morning आपको 300 पॉइंट की रैली देखने को मिली निफ्ट सॉरी Bank Nifty में, आप देख रहे हो यहां से यहां तक। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग हुई और धराशायी हो गया, because overall market bullish नहीं है, बियरिश है। ठीक है, और बियरिश क्यों है, because of fade की जो न्यूज आई थी उसके बाद अमेरिकन मार्केट जो गिरना शुरू हुए हैं, तो अभी तक उनकी गिरावट थमी नहीं। अगर हम ग्लोबल मार्केट देखें तो अभी भी कल का देखेंगे तो डाउ जोन्स एक सौ छह पॉइंट नीचे है, एस एंड पी नौ पॉइंट और नास्डैक बारह पॉइंट। लेकिन ये उतनी बड़ी गिरावट नहीं है जितनी इससे पहले देखी गई थी, करीब 300 पॉइंट 250 पॉइंट के आसपास गिरे थे। तो एक ब्रेक लगा है हल्का सा। अब ये ब्रेक लगा है तो हो सकता है कि मंडे हम कुछ अच्छा ऊपर की तरफ एक उछाल देख सकते हैं मंडे। बट अगर आप और बाकी मार्केट देंगे तो सारे रेड ही है, यूरोपियन मार्केट भी रेड है, एशियन मार्केट अगर आप जापान में जाएंगे तो वो भी रेड है। ठीक है, ओनली हैंगसेंग और चाइना जो मार्केट है वो ग्रीन में है। ठीक है, तो अभी अमेरिका की तरफ से कोई भी गुड न्यूज़ नहीं है जो कि ट्रिगर दे सके मार्केट को ऊपर जाने के लिए। लेकिन जेपी मॉर्गन वाली न्यूज़ ज़बरदस्त थी, उसका फ़ायदा मिला फ्राइडे और उसके बाद मार्केट फिर नीचे आ गया। ठीक है, सेम हाल Nifty का हुआ, ऊपर गया और नीचे आ गया। ठीक है, अब फ्राइडे तो निकल गया, सैटरडे संडे चल रहा है और मंडे क्या हो सकता है गाइस देखिए ओवरऑल अगर आप देखोगे तो मार्केट बियरिश जोन में आ चुका है, ठीक है। हमने जितनी बड़ी रैली लगाई थी, अगर आप उन्नीस दो सौ के लेवल से देखो एक रैली लगी थी, हायर हाइज हायर हाइज लगता चला गया, फिर एक हायर लो लगा, उसके बाद हायर हाइज लग गया, एक छोटा सा पुल बैक हुआ था, उसके बाद कोई करेक्शन नहीं आया था। तो अब अगर आप इसको उन्नीस बीस हज़ार दो सौ के बीस से बाद से करेक्शन मान रहे हो, प्रॉफिट बुकिंग मान रहे हो, तो ये एक अच्छा संकेत है मार्केट को फर्दर ऊपर ले जाने के लिए। पहली बात, इंडियन इकोनॉमी में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप दीपक पारेख जो एच डी एफ सी के पूर्व चेयरमैन थे उनका बयान सुने, इकतीस अगस्त के लास्ट मंथ में उन्होंने दिया था कि इंडिया अभी जितना स्ट्रांग है उतना पहले कभी नहीं हुआ। इसका मतलब है कि we are really getting very strong. तो हो सकता है कि अमेरिका का जो दबाव है वो हम पर ना हो, उतना नहीं हो जितना अमेरिका पर होगा, ठीक है। अगर अमेरिका बहुत ज़्यादा गिरता है तो हम उतना ना गिरे, ठीक है, हम कहीं ना कहीं से सपोर्ट लेके फिर बाउंस बैक कर सकते हैं, ठीक है। तो एक पॉसिबिलिटी बनी है। अब मंडे हो सकता है कि जिस लोअर हाइज की मैं जो बात कर रहा था, देखिए गाइस मार्केट जब गिरता है डाउन ट्रेंड में तो आपको पता ही होगा कि डाउन ट्रेंड क्या होता है, और अगर नहीं पता है तो मैं हल्का सा आपको बता देता हूँ कि मार्केट नीचे फिर पुल बैक लेता है, फिर नीचे जाता है, फिर पुल बैक। तो अभी एक पुल बैक नहीं लग रहा है, lower high lower lows lower lows लगाकर मार्केट चला जा रहा है, ठीक है। देखिए मार्केट ने क्या किया है, समझने की कोशिश करते हैं। मार्केट ने आपका lower lows lower lows lower lows lower lows लगा रहा है, लोअर हाई अभी तक नहीं लगा है, ठीक है ना। एक संभावना है पुल बैक की, तो पुल बैक फ्राइडे संभावना लग रही थी क्योंकि मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा था, लेकिन फिर बाद में आफ्टरनून में सेलिंग हो गई, मार्केट ने फिर नया लो लगा दिया और नीचे आ गया, ठीक है। अब अमेरिकन मार्केट उतने नहीं गिरे हैं जितने पहले गिर रहे थे, ठीक है, हल्का सा पॉज तो हुआ है, ठीक है। तो हो सकता है मंडे आपको ऊपर की तरफ एक हल्का सा उछाल देखने को मिले और उसके बाद अगर मार्केट नया लो ना लगाए, एक लोअर हाई लगा दे और उसके बाद फिर फर्दर लो लगाए, क्योंकि मार्केट तब तक रिकवर नहीं हो सकता जब तक कि अमेरिका में मार्केट में रिकवरी नहीं आती, क्योंकि अभी हम उसी को फॉलो कर रहे हैं। अभी तक हम अमेरिकन मार्केट के रिवर्स में नहीं गए हैं गाइस, ठीक है। और अगर आप वीकली का पैटर्न देखेंगे Nifty का, तो बहुत ही ज़बरदस्त बियरिश पैटर्न बना हुआ है, ठीक है गाइस। तो ये एक चिंता का विषय है जिसे हम झुटला नहीं सकते कि अगर आप देखोगे तो देखो कितनी बड़ी बियरिश कैंडल है, उसे बियरिश किकर बोलते हैं। बियरिश किकर क्या होता है ये मैं आपको अलग से वीडियो में समझा दूंगा, लेकिन ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग बियरिश कैंडल होती है गाइस। देख रहे हो पूरी बाइंग खा गई, सिर्फ इतना पोर्शन अभी बचा हुआ है खाना। मतलब मार्केट अगर गिरना चाहे तो उन्नीस पाँच सौ पचास का सपोर्ट लगा हुआ है, वहां तक गिर सकता है और अल्टीमेट उन्नीस दो सौ जहां से मार्केट उठा था वहां तक भी आ सकता है। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं we are stronger, our economy is getting strong. हम लोग जेपी मॉर्गन के बॉन्ड इंडेक्स में शामिल होने वाले हैं और भी बॉन्ड इंडेक्स में शामिल होंगे। इसका मतलब क्या है कि बाहर के जो निवेशक हैं उन्हें समझ में आ रहा है कि India is a strong economy, तो इंडिया में इन्वेस्टमेंट का मौका है। लेकिन सितंबर मंथ में अगर एफआईआई का डेटा देखोगे तो ऑलमोस्ट 16,000 करोड़ की बिकवाली हुई है। वहीं डीआईआई ने ऑलमोस्ट 11,000 करोड़ की खरीदारी करी है, ठीक है। तो डीआईआई का जो लुक है, जो अपने इंडियन इन्वेस्टर उनका लुक तो पॉजिटिव है, बट एफआईआई थोड़ा अमेरिका की वजह से निगेटिव हुआ है, ठीक है। तो मार्केट का लेवल अगर आप देखना चाहते हो तो देखिए दोस्तों, उन्नीस छह सौ बयालीस पर एक सपोर्ट लगा हुआ है, ठीक है। उसके बाद उन्नीस पाँच सौ पचास और फिर उन्नीस चार सौ बानवे। और जैसा कि आप देख रहे हो डेली पर एक क्रॉस ओवर हुआ था गाइस, जिसकी चर्चा मैं पहले से कर रहा था, तो उन्नीस चार सौ बीस के आसपास तक कोई घबराहट वाली बात नहीं, उससे पहले मार्केट कभी भी रिवर्सल ले सकता है, ठीक है। उन्नीस चार सौ सोलह अगर ये क्रॉस ओवर टूटा तो मार्केट उन्नीस दो सौ तक भी आ सकता है, जो कि अल्टीमेट सपोर्ट है, अल्टीमेट इंस्टीट्यूशन का रिवर्सल जोन बन सकता है। अगर वो भी टूट गया गाइस तो फिर 18,800 18,600 तक आने से कोई नहीं रोक सकता। पिछली बार हम बच गए थे, हो सकता अगर इस बार मार्केट नहीं संभले तो मार्केट वहां तक भी पहुंच सकता है, तो उसमें टाइम लगेगा। We will keep on watching. और जब मार्केट गिरे तो आपको क्या करना है, शॉर्ट सेलिंग, ठीक है, बाइंग नहीं करनी है। आपको मार्केट में बहुत कॉशियसली गाइस ट्रेड करना है, ठीक है। अगर आपको बुलिश मोमेंटम दिखता है उसमें भी बहुत कॉशियस रहना है, जैसा कि फ्राइडे हुआ था, बुलिश हुआ फिर बियरिश हो गया, तो वैसे आपको मौके दिख सकते हैं। अल्टीमेट रिवर्सल कहां से आपको दिखेगा, ये उन्नीस आठ सौ पैंसठ अगर Nifty इसके ऊपर पहुंच जाता है तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि बुल्स ने कंट्रोल में ले लिया मार्केट को। तब तक नहीं मानेंगे हम, तब तक आपको बहुत कॉशियसली ट्रेड करना है। इंट्राडे करिए, अब कोई भी शॉर्ट या लॉन्ग पोजीशन मत लीजिए, आप इंट्राडे करके भी पैसा कमा सकते हैं इंडेक्स में, ठीक है गाइस। तो नीचे का लेवल मैंने बता दिया और ऊपर का उन्नीस आठ सौ पैंसठ तक आपको वेट करना होगा, ठीक है। नीचे का लेवल मंडे का 19 अगर नीचे आता तो सबसे पहले 642 को टच करेगा और उसके बाद एक साइकोलॉजिकल उन्नीस छह सौ का सपोर्ट मिलेगा, उसके बाद उन्नीस पाँच सौ, फिर उन्नीस पाँच सौ पचास स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ठीक है गाइस, ओके। तो ये Nifty का छोटा सा एनालिसिस। Bank Nifty में आ जाते हैं। Bank Nifty ने भी फ्राइडे जो रैली दिखाई थी, 5 मिनट के चार्ट पर आप देखो तो 300 पॉइंट की हमें रैली देखने को मिली थी। उसके बाद because of the news and उसके बाद मार्केट पूरा नीचे आ गया था, ठीक है। So that was the Friday, ठीक है, फॉर Bank Nifty, ठीक है। ये रैली देखने को मिली, उसके बाद नीचे आ गया। तो डेली पर इसके क्या लेवल हो सकते हैं वो हम देख लेते हैं फटाफट। देखिए गाइस, डेली पर इसके क्या लेवल हो सकते हैं वो हम जल्दी से समझ लेते हैं, ठीक है। मार्केट ने इन्वर्टेड हैमर बनाया है। अगर Bank Nifty का अगर डेली का चार्ट देखोगे तो इन्वर्टेड हैमर बना हुआ है। इन्वर्टेड हैमर क्या करता है, रिवर्सल लाता है।
Naturally we know, but we don't know whether it is a bottom of bank Nifty और नॉट, ठीक है। अगर ये बॉटम है तो यहाँ से रिवर्सल भी आ सकता है। तो मंडे एक पुल बैक देखने को मिलना चाहिए ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि ये लोअर लोस के फॉर्म में भी चल रहा है, ठीक है। बट सेलिंग का फोर्स नीचे तो हो सकता है एक और लो लग जाए, बट अगर रिवर्सल लेगा तो फिर से 15,000 का जो आपका बैरियर लगा हुआ है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, जो कि फ्राइडे नहीं तोड़ पाया मार्केट, चवालीस नौ सौ छियानवे से नीचे आ गया, तो वो फिर से रोकने की कोशिश करेगा, ठीक है। नीचे के आपके जो अब नेक्स्ट टारगेट हो सकता है 44,400, और फिर उसके नीचे अगर मार्केट आता है तो आपको 44,200 और फिर अल्टीमेट 43,800 का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वहां तक अगर Bank Nifty गिरेगा तो गिर सकता है, बिकॉज अभी Bank Nifty 1000 पॉइंट और Nifty 500 पॉइंट तक गिरने का स्कोप है। ओके, लॉन्ग मतलब ये मैं बोल रहा हूँ इस महीने के अंत तक अगर रैली जो बियरिश जो मोमेंटम चल रहा है अगर वो बरकरार रहा तो इतना गिर सकता है, ठीक है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। तो ये मत सोचिए कि इतना गिर गया तो अब कितना गिरेगा, ठीक है ना। मार्केट जब गिरने पे आता है तो ये रुकता नहीं है, ठीक है गाइस। तो नीचे की तरफ शॉर्ट सेलिंग करनी ही करनी है आपको जब भी सेलिंग का मौका मिलेगा। मंथली पर अभी भी बुलिश है क्योंकि अच्छी खासी बाइंग आई थी, ठीक है, तो लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी बुलिश सेंटीमेंट नजर आ रहा है, ठीक है। अब आगे आने वाले मंथ जो अक्टूबर है गाइस, उसमें आरबीआई की भी मॉनेटरी पॉलिसी आएगी 6 अक्टूबर को, तो वो भी एक ट्रिगर हो सकता है बैंकिंग सेक्टर के लिए एंड अपने मार्केट के लिए, ठीक है। तो देखते हैं मंडे मार्केट कैसा मूवमेंट दिखाता है और आपको वैसे ही चाल पकड़नी है। और मोस्टली अभी कोई पोजीशन मत लीजिए जब तक कि मार्केट में रिवर्सल नहीं आ जाता। तो Bank Nifty का रिवर्सल कब पता चलेगा? अगर 45,000 के ऊपर या पैंतालीस दो सौ के ऊपर सस्टेन करना शुरू हो जाएगा मार्केट, ऊपर की तरफ कैंडल्स बनने लगेंगी, तो हम समझ जाएंगे कि अब रिवर्सल आ चुका है, ठीक है। उससे पहले आप बाइंग की तरफ ना बैठें, कॉशियस रहेंगे, भले ही पुल बैक आए तब भी उसमें कॉशियस रहना है, क्योंकि फ्राइडे जैसा हो सकता है कि ऊपर जाए और फिर नीचे आ जाए, ठीक है। तो ये Bank Nifty का छोटा सा एनालिसिस गाइस मैंने कर दिया है। अब आपको इंडियन मार्केट से ज़्यादा ग्लोबल मार्केट देखने की जरूरत है। न्यूज़ पर फोकस करिए, किस तरह की न्यूज़ आ रही है मार्केट में, ओके। एंड यूएस मार्केट को जरूर ऑब्जर्व करिए गाइस कि क्या डायरेक्शन वो दे रहा है, और अगर मार्केट यूएस के अगेंस्ट में जाएगा तो भी हमें पता चल जाएगा जब हम लाइव सेशन में जुड़ते हैं, ठीक है। तो गाइस मेरे लाइव सेशन में जरूर जुड़िए Monday morning nine o'clock, and we will sit from nine o'clock to 3:30 and we will see the price action and take the trade. People are taking trade, people are learning. So if you want to learn, you have to join my channel. Channel को सब्सक्राइब कर लो एंड पेज को फॉलो जरूर कर लेना, ठीक है। तो सेलिंग में आपको सेलर बनना है, ठीक है, बाइंग की अपॉर्चुनिटी नहीं ढूंढनी है। अगर मार्केट और गिरता है तो आपको टारगेट्स मैंने बता दिए हैं, ठीक है। So thank you very much guys, thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।